हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे sabyasachi ब्लाउज की कटिंग और सिलाई। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे पैटर्न दिया हुआ है sabyasachi ब्लाउज का। तो आपको किस तरह से इसकी कटिंग करनी है, सिलाई करनी है और चौंतीस बत्तीस दोनों साइज इसमें मैं कवर करूंगी। अगर आप वीडियो को एंड तक देख लेते हैं तो हर साइज का ब्लाउज बना सकते हैं। यहाँ पे बैक पार्ट भी दिया हुआ है और साइड में स्लीव के लिए एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ है। तो मेन कपड़े को साइड में करेंगे। सबसे पहले अस्तर के ऊपर बैक पार्ट को कट कर लेते हैं। ब्लाउज की कटिंग मैं पूरा डिटेल में बताऊंगी और फ्रंट पार्ट को भी रेडी करना बताऊंगी। यहाँ पे देखिए अस्तर को खोलेंगे और यहाँ पे डबल फोल्ड कर लेंगे। आपको अपने साइज के हिसाब से फोल्ड करना है। मैं यहाँ पे बत्तीस साइज चेस्ट का बना रही हूँ तो इसे दस इंच में फोल्ड कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए दस इंच में फोल्ड कर ली हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको साइज एक बार क्लियर कर दे रही हूँ। चेस्ट है बत्तीस इंच, आप देख सकते हैं। तो जो भी आपका चेस्ट है उसका चौथा भाग आपको निकालना है। तो यहाँ पे आठ इंच आ गया। कमर छब्बीस इंच है तो उसका चौथाई भाग साढ़े छः इंच आ गया। ब्लाउज की टोटल लंबाई मुझे तेरह इंच में करनी है तो एक इंच प्लस करके चौदह इंच लंबाई आ गया। यहाँ पे बाजू नौ इंच में हमें रेडी करना था तो बाजू में भी आपको एक इंच मार्जिन लेना है। तो ये तो मेरा साइज था, जितने साइज का मैं ब्लाउज बनाने जा रही हूँ। आप अपने साइज के हिसाब से यहाँ पे अच्छे से लिख लीजिएगा, उसके बाद से कटिंग कीजिएगा। यहाँ पे नीचे के साइड हम एक इंच मार्जिन ले लेते हैं, जो कि हर एक ब्लाउज में बैक पार्ट में हम लेते हैं। तो उसी तरह से बैक पार्ट की कटिंग एकदम सेम होगी। यहाँ से रेडी लेंथ रखना है ब्लाउज का तेरह इंच, तो मार्जिन को छोड़ते हुए तेरह इंच पे मार्क कर लेंगे। आधा इंच हमारा नीचे कमर पट्टी में और आधा इंच शोल्डर ज्वाइंट में जाएगा जो हम मार्जिन लिए हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, डीप नेक में ब्लाउज है तो शोल्डर कितना लेंगे, साढ़े पाँच इंच लेंगे। अगर आप अड़तीस चालीस साइज का बना रहे हैं तो छः इंच शोल्डर लीजिएगा। मैं यहाँ पे बत्तीस साइज का बना रही हूँ। यहाँ भी हम साढ़े पाँच इंच में मार्क करेंगे और दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। आर्म होल पौने छः इंच ले लेंगे, छः इंच में दो सूता कम। यहाँ से लाइन को सीधा करने के बाद से अब आपको कितना लेना है, यहाँ पे सीने का चौथाई भाग आठ इंच आया था और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। अब नीचे के साइड कमर का चौथाई भाग साढ़े छः इंच था क्योंकि छब्बीस साइज कमर है, एक इंच कमर के डाट के लिए और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट की जो मार्किंग है यहाँ पे हमारी कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पे आपको आर्म होल में गोलाई देने के लिए ना, जो भी आपका आर्म होल का लंबाई है पहले उसका हाफ कर लीजिए। देखिए जहां आपका हाफ आ रहा है वहां तक आपको बिल्कुल सीधा सेफ लाना है, देखिए इस तरह से। और कॉर्नर से एक इंच एक सूते पर तीर का निशान बनाएंगे और उसी निशान को टच करते हुए जहां पे हाफ आया था ना वहां पर ला करके मिला देंगे। तो इस तरह से आर्म होल में अगर आप सेप देते हैं तो बैक के आर्म होल में भी कपड़ा इकट्ठा जो होने का प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगा। अब शोल्डर मुझे दो इंच में रेडी करना है तो ढाई इंच पे मार्क करेंगे क्योंकि आधा इंच मार्जिन में जाएगा। तो टोटल गले की चौड़ाई हमारी तीन इंच बचेगी क्योंकि sabyasachi ब्लाउज में शोल्डर पतला ही रहता है, दो इंच से ज़्यादा चौड़ा शोल्डर आप न लें।
और गले की चौड़ाई ज़्यादातर पान गला रहती है तो उसकी चौड़ाई तीन इंच लेनी होती है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको फ्रंट पार्ट डायरेक्ट कपड़े के ऊपर नहीं कट करना है। यहाँ पे हम पेपर लिए हैं, उसको डबल फोल्ड करके रखे हैं। तो आपको भी पहले पेपर के ऊपर उसका पैटर्न बना लेना है, उसके बाद से कपड़े के ऊपर कट करना है। तो अब हम बैक पार्ट को लेंगे और दोनों का फोल्डेड साइड एक तरफ मिला के रखेंगे। और फोल्डेड साइड मिला के रखने के बाद से आपको सबसे पहले क्या करना है, जिस तरह से आपका बैक पार्ट कटा हुआ है बिल्कुल उसके बराबर से पहले आपको मार्किंग कर लेनी है। मैं सिंपल तरीका इसलिए बता रही हूँ, जो बिगनर्स हैं उनको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए यहाँ पे इस लाइन को डार्क कर लेंगे। यहाँ पे डार्क करने के बाद से आगे के पल्ले में बस एक चीज का आपको ध्यान देना है कि बैक पार्ट में हम एक इंच जो डार्ट के लिए लिए थे उसको आपको माइनस कर लेना है। यहाँ पे देखिए छह इंच पे इसको कर लेंगे, छह इंच में दो सूता कम पर मार्क करके यहाँ पे आर्म होल का शेप फिर से ड्रॉ करेंगे। और ड्रॉ करने के बाद से ना यहाँ पे देखिए हल्का सा गहराई देते हुए इस तरह से मार्क कर लेंगे, क्योंकि आगे के पल्ले में गहराई देते हैं। तो यहाँ पे एक इंच पे हमारा आ गया। अब आपको यहाँ पे एक बार फिटिंग की मार्किंग कर ली है, तो आठ इंच पे हमारा फिटिंग आएगा और दो इंच मार्जिन हमारा बच रहा है, ये तो क्लियर हो गया। अब नीचे की साइड आपको देखिए ध्यान देना है, जितना आपका कमर का फिटिंग है तो साढ़े छह इंच है और उसके बाद से आपको दो इंच मार्जिन लेना, बाकी जो एक इंच कपड़ा साइड में बच रहा है उसको आपको नहीं लेना है, उसको आपको कट करके निकाल देना है। देखिए इस तरह से तिरछे लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम, क्योंकि आगे के पल्ले में हमारा डाट नहीं लगता है, तो आगे के पल्ले में आपको डाट के लिए कपड़ा कम कर लेना है। देखिए जो तिरछे में लाइन बनाए थे ना फिटिंग वाली, उस पर कट, सॉरी आधा इंच कम, एक इंच कम करके उस पर मार्क कर लेंगे। अब यहाँ जो अंदर की जो फिटिंग वाली है, जहाँ पे हमें सिलाई चलेगी, बस वहां पे आपको मार्क कर लेना है। देखिए इस तरह से तो फिटिंग वाली मार्किंग को आपको क्लियर कर लेना है। फिटिंग वाली मार्किंग क्लियर करने के बाद से अब यहाँ से फिर से शोल्डर नाप लेंगे। देखिए तो ढाई इंच हम बैक पार्ट में लिए थे शोल्डर, तो आगे के पल्ले में भी आपको ढाई इंच ही मार्क करना है। sabyasachi blouse में ज़्यादातर पान गले का शेप होता है, तो यहाँ पे मैं आठ इंच पे गले की गहराई ले रही हूँ और सिंपली इसमें पान गला ड्रॉ कर दे रही हूँ। मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे दे रही हूँ। मेरे ब्लाउज में कुछ डिफरेंस टाइप का गला का पैटर्न दिया हुआ है, तो मैं उसी हिसाब से उसको बनाऊंगी। यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है। देखिए मैं ब्लाउज तेरह इंच में बना रही हूँ, अगर आपका ब्लाउज का लंबाई पंद्रह इंच है तो बत्तीस साइज में भी आपको साढ़े नौ इंच पे यहाँ पे मार्क करना है। लेकिन मैं नौ इंच पे इसलिए मार्क कर रही हूँ क्योंकि कम हाइट के लेडी के लिए मैं ब्लाउज बना रही हूँ। ब्लाउज की लंबाई तेरह इंच ही है। अब डाट से बंद भाग की दूरी साढ़े तीन इंच होनी चाहिए। बत्तीस चौंतीस साइज में साढ़े तीन आप ले सकते हैं। अड़तीस चालीस साइज में आप चार इंच लीजिएगा। ये क्लियर हो गया। लाइन को सीधा करने के बाद से ना जहाँ पे हमारा डॉट पॉइंट है उससे डेढ़ इंच नीचे के साइड एक और पॉइंट बनाएंगे और यहाँ से इस लाइन को भी हम सीधा कर लेंगे। लाइन को सीधा करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब आपको यहाँ पे आर्म होल साइड में बत्तीस चौंतीस साइज़ में, देखिए यहाँ पे बत्तीस साइज़ में एक इंच दो सूता हम ले रहे हैं। अगर आप चौंतीस साइज़ का बना रहे हैं तो डेढ़ इंच पे मार्क कीजिएगा और इससे भी हैवी छत्तीस अड़तीस साइज़ का बना रहे हैं तो दो इंच पे मार्क कीजिएगा। फिटिंग से उसकी दूरी आपको यहाँ पे एक इंच दो सूता लेना है बत्तीस साइज़ में, देखिए यहाँ पे, और इन दोनों पॉइंट्स को मिला देना है, जो टक्स पॉइंट है और उसको। अब यहाँ पे वहीं पे इसको रखेंगे और तिरछे में एकदम बंद भाग के तरफ़ जहाँ पे हम मार्क किए हैं वहाँ पर इस लाइन को मिला लेंगे। तो इस तरह से आपको पहले दोनों लाइन को मिला लेना है। उसके बाद से जो डॉट पॉइंट है इससे आधा इंच नीचे की साइड में एक पॉइंट फिर से बना लेंगे। ये इसलिए बनाएँगे ना कि जो हमारा बेल्ट का सेफ आएगा ना, देखिए जो एक इंच एक सूता पे हम मार्क किए थे ना, वहीं से आपको राउंड शेप देते हुए मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से बिना फर्मे का भी आप बना सकते हैं इसको। एकदम राउंड आना चाहिए, कहीं भी मतलब कोर नहीं दिखना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आपको लगे कि कहीं भी थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है तो आप दोबारा से उसको ठीक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप दो तीन बार रिपीट करके इसको अच्छे से कवर कर लें। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं दोबारा मुझे लग रहा है कहीं कि दबा हुआ मार्किंग है तो वहाँ पे मैं अच्छे से कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे ये वाली जो नीचे वाली मार्किंग क्लियर हुई, हमारी बेल्ट की मार्किंग क्लियर हो गई है। तो देखिए एकदम राउंड शेप आया है। अब यहाँ पे ना जो डॉट पॉइंट है ना, यहीं पर इसको हम कट कर लेंगे। लेकिन इसके पहले आपको एकदम अच्छे से मार्किंग कर लेनी है, उसके बाद से कट करना है। तो देखिए अब नीचे के साइड हमारा बेल्ट कट हो गया, एक लेयर कटिंग हो गई। अब दूसरा लेयर देखिए यहाँ पे ना हल्का सा आपको घुमाव देना है, ज्यादा गोलाई नहीं देना है, पर हल्का सा घुमाव देना है। देखिए कटिंग करते टाइम मतलब यहाँ पे आपका कोना नहीं दिखना चाहिए, हल्का सा घुमाते हुए आपको कट कर लेना है उसी मार्किंग के ऊपर। देखिए तीन लेयर हमारा कटिंग हो गया है। अब यहाँ से हम गले को कट कर लेंगे। तो गला की भी हमारी कटिंग हो गई है। अब देखिए आप बचे हुए पेपर को लेना है और यहाँ पे तिरछे में रखते हुए जो बीच का पार्ट हमारा कट हुआ था ना, उसको इस पे रख लेंगे। तो आपको कपड़े के ऊपर भी इसी तरह से तिरछे में रख के कट करना है, ध्यान देना है। अब देखिए एकदम बराबर से मार्क कर लेंगे नीचे के साइड। बस इसी भी जो बीच वाला पार्ट जो रख के हम मार्क कर रहे हैं, बस इसी में थोड़ा सा आपको चेंजेस करना है, बाकी सब पार्ट सेम रहेगा। अब देखिए दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए एक सीधा लाइन बना लेंगे, देखिए इस तरह से।
सीधा लाइन बनाने के बाद से देखिए मैं आपको समझाने के लिए फिर से ले रही हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। ये वाला जो हमारा पार्ट है ना, इसके नीचे ये वाला पार्ट आएगा, तो जो नीचे वाला पार्ट मैं इसके ऊपर रख के मार्क की थी, देखिए यहाँ पे साढ़े तीन इंच की जो टक्स के लिए दूरी ली थी ना बंद भाग की तरफ से, देखिए फिर से आपको इस पे रख के मैं समझा रही हूँ। यहाँ से दो दूरी हम साढ़े तीन इंच पे लिए थे, वहीं पे आपको साढ़े तीन इंच पे मार्क कर लेना है। और अब यहाँ पे एक इंच में दो सूता कम पे मार्क कर लेना है यहाँ पर, और इन दोनों पॉइंट्स को एकदम सीधे में मिला लेना है इस तरह से। बाकी कुछ चेंजेस नहीं करना है आपको। और जो यहाँ पे टक्स लगता है ना हमारा, उसी के लिए यहाँ पे मैं कट करके निकाल रही हूँ। अब देखिए नीचे के साइड बिल्कुल सेम आपको कटिंग कर लेना है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है। तो यहाँ पे बस बीच वाला ही पार्ट आपको चेंज करना है, बाकी पार्ट सेम रहेगा। और यहाँ पे देखिए ये जो पार्ट है ना, इसको हम फेंक देंगे, कोई काम का चीज नहीं है, उसको हटा लेना है। उसकी जगह पे हम इसको कट कर लिए हैं, ये वाला हमारा परफेक्ट है। तो यहाँ पे आपको कुछ लिख लेना है, ए चाहे कुछ भी सिंबल आपको यहाँ पे दे देना है ताकि आपको पता चल सके कि ये वाला पार्ट आपको गले के साइड से ज्वाइंट करना है। देखिए अब इसको फेंक देंगे और नीचे वाला पार्ट हमारा रेडी हो गया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, तीन लेयर में हमारा फ्रंट पार्ट कट होता है, जो नीचे का बेल्ट आप देख सकते हैं, और ऊपर के साइड जो गला वाला पार्ट है उसको देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए बीच वाला पार्ट है। तो पैटर्न हमारा बन गया है। अब आपको कपड़े के ऊपर किस तरह से कट करना है ये चीज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले अस्तर के ऊपर आपको कट करना है। तो बैक पार्ट तो पहले ही कट कर लिए हैं, अब आपको फ्रंट पार्ट को कपड़े के ऊपर कट करना है। तो पहले आपको अस्तर के ऊपर इसे कट करना है। देखिए इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड कर लिए हैं और डबल फोल्ड करने के बाद से आपको सबसे पहले बेल्ट को रखना है। तो ध्यान देना है कि बेल्ट का जो फोल्डेड साइड है, देखिए जो फोल्डेड साइड है ना और कपड़ा का फोल्डेड साइड दोनों एक तरफ आना चाहिए। तो अब देखिए फ्रेंड्स, आपको बेल्ट की मार्किंग कैसे करनी है कपड़े के ऊपर। नीचे के साइड तो आधा इंच हम मार्जिन लिए थे बेल्ट ज्वाइंट करने के लिए, नीचे कमर पट्टी ज्वाइंट करने के लिए, इसे भी इसके ऊपर रख लेंगे। बीच वाला पार्ट हमें तिरछे कपड़े के ऊपर रखना है, इसलिए मैं नीचे के साइड नहीं रख रही हूँ। यहाँ पे कॉर्नर पर तिरछे कपड़े के ऊपर इसको रखना है, तो उसको बाद में कट करेंगे, पहले दो पार्ट कट कर ले रहे हैं, इसको छोड़िए। तो बेल्ट में आपको ऊपर की साइड आधा इंच मार्जिन लेना है यहाँ से, क्योंकि जब आप कपड़े ऊपर वाले पार्ट के साथ बेल्ट ज्वाइंट करेंगे तो उसमें आपका आधा इंच मार्जिन जाएगा। तो यहाँ पे ऊपर की साइड ही बस हम आधा इंच मार्जिन लेंगे, बाकी नीचे हमारा कमर पट्टी ज्वाइंट करने के लिए मार्जिन पहले ही ले लिए हैं और साइड से बिल्कुल सेम रहेगा। तो ऊपर की साइड आप मार्जिन ले लीजिए बेल्ट में। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दो सूता फोल्डेड साइड से खिसका के ही रखना है क्योंकि वहाँ पे ज्वाइंट में जाएगा हमारा कपड़ा। देखिए आर्म होल के साइड सेम मार्किंग रहेगा और गले के साइड भी सेम ही रहेगा। अब इस पार्ट में भी ना नीचे के साइड आपको एक एक चाप बढ़ा लेना है, जितना आप पकड़ के सिलाई लगाते हो उतना कपड़ा यहाँ पे बढ़ा लेना है। तो देखिए इस तरह से मैं नीचे के साइड बढ़ा ली हूँ। साइड में सेम मार्क कर लेंगे तो दो पार्ट की जो मार्किंग है हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। और अब हम इसको अस्तर के ऊपर कट कर लेंगे। तो पहले आपको पैटर्न बनाना है और अस्तर के ऊपर कटिंग करते टाइम आपको दिमाग लगाना है कि कहाँ कहाँ से ज्वाइंट होगा। तो ज्वाइंट के लिए आपको मार्जिन बस ले लेना है। बाकी शोल्डर ज्वाइंट के लिए नीचे कमर पट्टी के लिए पहले ही हम मार्जिन ले लिए थे बैक पार्ट में एक इंच। अब देखिए बीच वाला पार्ट आपको देखिए इस तरह से कट करके निकाल लेना है। तो देखिए दो पार्ट हमारा कट हो गया। अब जो बीच वाला पार्ट है वही बाकी है, तो उसको देखिए यहाँ पे कपड़ा थोड़ा कम पड़ रहा था तो यहाँ से हम कट कर लेंगे। कपड़े को डबल फोल्ड कर लिए हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कॉर्नर पर तिरछे में रख के इसे कट कर रही हूँ। तो इस पार्ट में आपको दोनों साइड मार्जिन लेना है, इस चीज का आपको ध्यान देना है क्योंकि ये बीच का पार्ट है, ऊपर की साइड भी ज्वाइंट में जाएगा और नीचे की साइड जब आप पट्टी में इसको ज्वाइंट करोगे तो भी आपका मार्जिन जाएगा। तो इसके लिए देखिए मैं आधा इंच ऊपर की साइड खिसका ली हूँ। सेम पहले मार्क कीजिए और जितना पकड़ के सिलाई लगाते हैं उतना खिसका लेंगे। अब ऊपर की साइड भी हम सिलाई मार्जिन बढ़ा रहे हैं, आप देख सकते हैं इस तरह से ऊपर की साइड भी सिलाई मार्जिन यहाँ पे बहुत ईजिली बढ़ा लिए हैं। और अब इस पार्ट की भी जो मार्किंग है हमारी कंप्लीट हो गई है। यहाँ से इसको कट कर लेते हैं। तो जो भी मार्जिन आपको लेना है ना अस्तर के ऊपर ही बढ़ा लेना है, क्योंकि एकदम अस्तर के हिसाब से ही मेन कपड़े को हम सेट करेंगे और हमारा ब्लाउज बनेगा। तो देखिए अस्तर के ऊपर जो फ्रंट पार्ट की कटिंग है वो कंप्लीट हो गई है। नीचे वाला बेल्ट है और ये ऊपर का पार्ट है, इसको अलग कर लेंगे। देखिए दोनों को यहाँ से आपको बीच से कट कर लेना है इसको। गला हम इसलिए इसके ऊपर नहीं कट किए हैं क्योंकि गला का पैटर्न ऑलरेडी दिया हुआ है मेन कपड़े के ऊपर, तो उसी के हिसाब से सिलाई लगा करके बाद में हम छांटेंगे। और ये बीच वाला पार्ट है ना, इस पे आपको कोई ना कोई सिंबल दे देना। मैं एफ लिख रही हूँ, दोनों पर आपको इसलिए लिख लेना है कि ताकि आपको पता चल सके ज्वाइंट करते टाइम कि ये वाला पार्ट हमें गले के साइड से ज्वाइंट करना है, स्टार्ट करना है। देखिए अब मेन कपड़े की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बैक पार्ट के लिए दिया हुआ है, बैक ओपन ब्लाउज हम बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको फ्रंट पार्ट की कटिंग बता रही हूँ। यहाँ से देखिए जो गला का पैटर्न दिया हुआ है ना, बीच से आपको एकदम बीच से फोल्ड कर लेना। देखिए फोल्डिंग आपको एकदम बीचों बीच से लगानी है और बीच से फोल्डिंग लगाने के बाद से ना जहां से आपका गला का शेप दिया हुआ है उस हिसाब से अस्तर वाले पार्ट को रख के चारों तरफ से आधा आधा इंच कपड़े बढ़ा करके आपको कट करना है। कपड़ा आपको कम नहीं कट करना है। यहाँ से आधा आधा इंच बढ़ा के कट कर लेंगे।
तो जो गला वाला पार्ट है ना ऊपर का, वो हम कटिंग कर लिए हैं, यहाँ से देखिए। तो देखिए गले वाले पार्ट को कट करने के बाद से ना तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड से ना जो हम गला वाला पार्ट अलग अलग कट किए थे उसको रख लेंगे और यहाँ से मेन कपड़े को भी आपको बीच से कट कर लेना है। तो यहाँ से बीच से कट कर लेंगे और अगर आपको गले की चौड़ाई कम करनी है उतना छोड़ करके आप गले के ऊपर सिलाई लगा करके इसको यहाँ से पलट सकते हैं बहुत ही इजीली। तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड से एकदम बराबर से मिलाते हुए पिनअप करके इसको स्टिच करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले बेल्ट वाला पार्ट कट कर लेंगे। तो उसके लिए नीचे के साइड से आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए एम्ब्रॉयडरी के बाद से नीचे का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट करके निकाल लेंगे और इसके ऊपर बेल्ट वाले पार्ट को रखेंगे जो हमारा अस्तर वाला पार्ट है। रखने के बाद से ना अब जो देखिए जो बीच वाला पार्ट है उसको भी रख के अच्छे से चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए दोनों साइड जो हम एक चीज का आपको खास ध्यान देना है कि जो आप सिंबल दिए हो ना, जो जहाँ बीच से जहाँ ज्वाइंट होगा उस चीज को आपको आमने सामने रख के इस तरह से कट कर लेना है। नीचे के साइड आधा इंच आप मार्जिन छोड़ते हुए कट करें, बाद में उसको हम छांट के निकाल लेते हैं जब अस्तर को मेन कपड़े के साथ सेट करते हैं तो। अब नीचे का बेल्ट भी कट कर लेंगे सेम आइडिया से और फ्रंट पार्ट की जो कटिंग है यहाँ पे हमारी कंप्लीट हो गई है। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग करके बताती हूँ किस तरह से आपको कौन से पार्ट को ज्वाइंट करना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब मैं मशीन पे आ गई हूँ और सबसे पहले आपको गले को रेडी करना है। आगे का जो गला होता है उसको रेडी करना है। तो एम्ब्रॉयडरी के बाद यहाँ पे जितना चौड़ा आपको शोल्डर देखिए ढाई इंच पे मार्क किए थे ना, उतना आपको बाहर के साइड अस्तर को रख के और तीन इंच गले की मुझे चौड़ाई रखनी है तो तीन इंच पे यहाँ पे पिन लगा लेंगे। दूसरे साइड भी आपको इसी तरह से अच्छे से नाप करके देखिए बीच का कपड़ा थोड़ा सा चौड़ाई ज़्यादा हो रहा था उसको हम कम किए हैं। तो अब दूसरे साइड भी हम आ गए हैं और यहाँ पे पिन लगा लेंगे। आमने सामने रख के आपको गले की चौड़ाई आपको सेम नाप लेना है, उसके बाद से पिन लगाना है यहाँ पे। और अस्तर वाले पार्ट को आपको सीधे साइड से रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है क्योंकि सीधे साइड से रख के सिलाई लगाएंगे तभी तो उल्टे साइड हमारा अस्तर फोल्ड होगा। यहाँ से जिस तरह से गला का शेप दिया है ना, बिल्कुल उसको चिपकाते हुए यहाँ पे चाप को घुमाते जाएंगे और हल्का सा घुमाव देते हुए नीचे तक सिलाई लाना है आपको, इस चीज़ का ध्यान देना है। दूसरे साइड भी ना आपको सेम आइडिया से देखिए यहाँ से मैं नीचे की साइड से सिलाई लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। दूसरे साइड भी आपको सेम आइडिया से गले के एम्ब्रॉयडरी के बिल्कुल साइड से सिलाई लगा लेना है और यहाँ पे आमने सामने रख के अच्छे से पहले चेक कर लेंगे।
सिलाई के बाद एक चाप कपड़ा मार्जिन के लिए छोड़ते हुए बाकी कपड़े को नीचे तक कट कर लेंगे। दूसरे साइड भी आपको सेम आइडिया से कट करना है। पूरे गले में छोटा छोटा कट लगाएँगे और अब अस्तर को बाहर के साइड पलटा करके कच्ची सिलाई लगा लेंगे। कच्ची सिलाई लगाने के बाद से अच्छे से इसको फोल्ड करेंगे। अब अस्तर हमारा अंदर की साइड चला गया और ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगा करके आपको गले को सेट करना है। तो देखिए नीचे तक हम गले को सेट कर लिए हैं और अब हम इसको उल्टा करेंगे। उल्टा करके अस्तर की एक किनारे की सिलाई करेंगे अब, यानी अस्तर का जो किनारा है उसको आपको मेन कपड़े के साथ सेट कर लेना है। अब यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ना मेन कपड़े में का, उसको आपको कट करके निकाल लेना है, क्योंकि मार्जिन और मेन कटिंग हम अस्तर के ऊपर ही कर लिए हैं, तो अस्तर से एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लेना है आपको। तो देखिए दोनों पार्ट सेम आइडिया से रेडी कर लेंगे। अब जो हम बीच का पार्ट कट किए थे, देखिए यहाँ पे एफ दोनों एक साइड आना चाहिए और मेन कपड़े के उल्टे साइड अस्तर वाले पार्ट को रख के बस सिंपली करना क्या है आपको, चारों तरफ से सिलाई लगा करके इसको सेट कर लेना है मेन कपड़े के साथ। अब इसमें भी ना आपको अस्तर के बाद जो भी कपड़ा दिख रहा है एक्स्ट्रा उसको आपको कट करके निकाल लेना है। तो देखिए दूसरा पार्ट भी इसी तरह से कर लेंगे, सिलाई लगा करके उसको भी हम छांट लेंगे। तो दो पार्ट हमारा रेडी हो गया। अब बाकी बेल्ट वाला पार्ट बचा है, तो इसमें भी देखिए आधा इंच कपड़ा हम इसीलिए नीचे के साइड प्लेन छोड़े थे ताकि सिलाई लगा करके अच्छे से इसको पलट सके। यहाँ पर आप बाद में कमर पट्टी भी ज्वाइंट कर सकते हैं, जिस तरह से आपको सुविधा लगे। यहाँ पे मैं सीधे साइड अस्तर वाले पार्ट को रख के नीचे से आधा इंच कपड़ा पकड़ते हुए सिलाई में यहाँ पे पलट लूंगी। अब अस्तर को अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके अस्तर की ऑल राउंड स्टिचिंग कर लेंगे। अब बेल्ट वाले पार्ट में ना देखिए इसमें भी आपको बस कॉर्नर पे सिलाई लगाना है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें से भी हम छांट लेंगे। यहाँ पे स्टोन है, इसके वजह से मैं आपको स्लो सिला के बता रही हूँ। अब देखिए तो अस्तर वाला पार्ट भी हमारा रेडी हो गया। अब इसमें का भी जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको यहाँ से हम निकाल लेंगे कट करके। एकदम अस्तर के बराबर से आपको कैंची चलानी है, इसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है क्योंकि मार्जिन हम अस्तर के ऊपर ऑलरेडी पहले ही बढ़ा चुके हैं। तो देखिए बेल्ट वाला पार्ट भी रेडी हो गया। अब आपको बीच वाला पार्ट जो जिस साइड गला का साइड हम कट किए थे ना, एफ लिखे थे, वहां से यहाँ पे सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो जो राउंड वाला पार्ट रहेगा वहां से नहीं सिलेंगे। देखिए इस तरह से इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। यहाँ पे स्टोन है उसको पहले निकाल लेंगे, नहीं तो फिर नीडल आपकी टूट सकती है।
तो देखिए बीच वाला पार्ट ना ऊपर वाले पार्ट में हम ज्वाइंट कर लिए हैं एक साइड से, आप देख सकते हैं। और इसका पफ भी बहुत अच्छा क्रिएट हुआ है। इस तरह तरीके से अगर आप कटिंग और सिलाई करते हो तो पफ बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे जो सिलाई हम चलाएं तो दोनों साइड का कपड़ा आपको दोनों साइड करके यहाँ पे नौखून से प्रेस कर लेना है। प्रेस भी आप इसके ऊपर लगा लें ताकि अच्छे से सिलाई बैठ जाए। एक साइड का तो ज्वाइंट हो गया, दूसरे साइड का सेम आइडिया से देखिए यहाँ से रखेंगे और दूसरे साइड का भी ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करते टाइम आपको एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि कटिंग करते टाइम जहाँ से जो पार्ट कटा हुआ है ना वहीं से उसको ज्वाइंट करेंगे। ये जो राउंड वाला पार्ट है ना नीचे का, वो हमारा बेल्ट के साइड का है, तो नीचे के साइड ही होना चाहिए। देखिए यहाँ से भी ना जो सिलाई लगाए हैं दोनों कपड़े को दोनों साइड करके नौखून से प्रेस कर लेंगे। तो देखिए दोनों साइड ज्वाइंट हो गया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा पफ क्रिएट हुआ है। अब यहाँ पे चारकोर कपड़ा लेंगे और यहाँ से साइड से सील करके पलट लेंगे। ऊपर के साइड फोल्डेड साइड होना चाहिए हमारा। एक साइड से इसको हम खुला रखेंगे जहां से इसको पलट करके सीधा कर सकें। अब देखिए यहाँ पे सीधा कर लेंगे। तो आप चारकोर पट्टी भी सिल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी कपड़े के ऊपर रख करके आपको गले को चेक करना है कितना डीप रखना है। तो यहाँ पे तिरछे में मैं आठ इंच पे मार्किंग कर लूंगी दोनों साइड। दोनों साइड आपको सेम जगह पे मार्क करना है और जितना डीप गला आपको रखना है ना वहां से छोड़ते हुए बाकी नीचे का जो भी एरिया है ना उसको आपको इस पट्टी के ऊपर रख करके स्टिच कर लेना है। बीच में आपको पट्टी को नहीं दिखाना है, दोनों भाग को एक बिल्कुल पास पास में चिपका करके इस तरह से स्टिच कर लेना है। तो देखिए दोनों साइड का जो पार्ट है ना हमारा एक में ज्वाइंट हो गया। अब नीचे से पट्टी को कट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए पट्टी को कट करने के बाद से अब हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट को ज्वाइंट करने के लिए ना आपको बेल्ट का जो कोना है यानी सेंटर है उसको बिल्कुल सेंटर पे रखना है। और यहाँ से देखिए सेंटर पे रखने के बाद से ना सिंपली जितना हम नॉर्मली कपड़ा पकड़ के सिलाई लगाते हैं उतना ही पकड़ के आपको सिलाई लगाना है। तो यहाँ पे घुमाव जहाँ भी आता है थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, लेकिन आपको घबराना नहीं है, एकदम आराम आराम से कपड़े को घुमा लेना है इस तरह से। अगर आपको इस तरह से बेल्ट जोड़ने में परेशानी हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप जो बेल्ट का उभरा हुआ भाग है ना ऊपर के साइड, आप उसके ऊपर पाइपिंग बना करके भी उसको ऊपर से सेट कर सकते हैं। एक साइड का बेल्ट ज्वाइंट हो गया, अब दूसरे साइड का भी जहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट किए थे ना बिल्कुल वहीं से स्टार्ट करेंगे इस साइड। यहाँ पे कोने पर आप थोड़ा सा कट लगा दें ताकि कपड़ा अच्छे से बैठ जाए। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, लेकिन आप आराम से कीजिएगा तो बहुत ही इजीली हो जाएगा। तो दूसरे साइड भी हम सेंटर से सिलाई लगाना स्टार्ट कर लिए हैं और दूसरे साइड का भी बेल्ट ज्वाइंट कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे दूसरे साइड का भी बेल्ट हमारा ज्वाइंट हो गया है और बेल्ट ज्वाइंट करने के बाद से आप इसका लुक भी देख सकते हैं। अभी बिना प्रेस लगाए बहुत ही अच्छा। दोनों साइड के आर्म होल को छांटेंगे और अब हम बैक पार्ट को रेडी करके रखे हैं। बैक ओपन ब्लाउज है और यहाँ पे स्लीव को भी आपको नॉर्मल तरीके से रेडी करना है और जिस तरह से हम सभी ब्लाउज को सिलते हैं उसी तरह से इस ब्लाउज को भी स्टिच कर लेंगे। और फाइनल लुक आप देख सकते हैं, इस तरीके से अगर आप कटिंग सिलाई करते हैं तो फिटिंग इसकी बहुत ही अच्छी आई है। मैं आपको सामने दिखा दे रही हूँ कि पहनने के बाद ही इसका लुक कितना अच्छा आ रहा है। तो आप इसी तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आया होगा तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ब्लाउज की कटिंग का और ब्लाउज डिज़ाइन का बहुत ही आसान आसान वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। एंड स्क्रीन में जो वीडियो आएगा princess cut blouse का होगा, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है, तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। ब्लाउज का भी डिज़ाइन है, उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। बहुत ही सिंपल सिंपल डिज़ाइन आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और आगे आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करें, मैं ज़रूर अप्लाई करूँगी इसको।